नमस्ते दोस्तों मेरा नाम है विक्रम और आज से हम लोग जो एक नई सीरीज की शुरुवात करने के लिए जा रहे है चैनल पे तो आए दोस्तों आज के जो है गौल के प्राइज जान लेते हैं ये गौल के प्राइजوس एक एक दोहजार तेहिस के हैं और ये इंडिकेटिव ग्राइज है इसके बात में दोस्तों अगर हम लोग बात करें चोबीस करेट 19 isop9 का जो गौलड है उसकी प्राइज जो है 54,800 र तो 52,570 रूपीज पर 10 ग्राम जो है इसका प्राइस चल रहा है इसके बाद में 22 करेट 916 हॉलमाक की अगर बात करें हम लोग तो उसका जो प्राइस है 50,280 रूपीज के असपस जो है वो चल रहा है इसके बाद में दोस्तो 20 करेट की अगर हम लोग बात करें 883 की तो 45,710 र इसके अलाव आगर हम लोग बात करें 18 का याने की 750 की जो की हंलमाग होता है उसकी फ्रायस जो है¡ अभी 41,140 रोपीज चल रही है इसके बाद में 14 का आगर हम लोग बात करें तो 14 का 583 की जो गोल्ड की प्राइज है वो वो 32,000 रुपीज पर 10 ग्राम जो है चल रही है इसके अलावा दोस्तों अगर सिल्वर की अगर हम लोग बात करें तो 999 प्यॉर्टी वाला जो सिल्वर है जो 1 kg का प्राइज है वो 67,870 रुपीज जो है अभी चल रहा है इसके बाद में डॉलर वर्सिस रुपीज की अगर हम लोग बात करें तो डॉलर जो है 82,6889 रुपीज पेड करने के बाद में हम लोगों को 1 डॉलर मिल रहा है जिस टाइम पे ये वीडियो जब मैं बना रहा हूँ उस वक्त की जो है मैं बात कर रहा हूँ इसके अलावा दोस्तों ये जो गोल्ड के प्राइजेस है ये इंडिकेटिव गोल्ड के प्राइजेस है और इसमें जो है GST शामिल नहीं है हो सकता है आपके area में gold के prices थोड़े बहुत ज़ादा हो तो मैंने यहाँ पे areas mention कर दिये हैं आप लोग चाहे तो इसका screenshot लेके रख सकते हो और अगर आपका area इसमें शामिल नहीं है तो आप comment box में comment करके आपके state का नाम और आपकी city का नाम लिख सकते हो तो हम लोग उसके gold के prices आप लोगों को बताने की कोशिश करेंगे इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे मैंने 24 करेट 995 लिखा है 23 करेट 958 लिखा है 22 करेट 916 लिखा हुआ है तो इसका क्या मतलब होता है इसके उपर जो है आज शाम की वीडियो में हम लोग कैसे होता है कैरेट शब्द क्यों आया और हम लोग परसेंट का यूज क्यों नहीं करते ही यह सारी चीजे जो है उस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों के स